मैं 100% गारंटी लेता हूं एक भी प्रश्न ऐसा नहीं होगा जो इस वीडियो से बाहर का आएगा, क्योंकि ये जो वीडियो है वो महासंग्राम वीडियो होने वाली है। आपकी परीक्षा अगर ba 3rd semester के हैं और आपकी परीक्षा हिंदी गद्य की है तो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए ये वीडियो समर्पित है, क्योंकि एक भी क्वेश्चन आपको नहीं छोड़ना है इसमें दिए गए, क्योंकि इस वीडियो में मैंने मॉडल पेपर के साथ साथ आपको most important question and answer तैयार करके इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं, क्योंकि ये जो pdf है आज की, ये करीब करीब 20 पेज की करीब, मतलब 20 पेज की है, तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंक्लूड किए गए हैं, एक एक क्वेश्चन छांट छांट करके। ये सारे क्वेश्चन पिछले सालों के हिसाब से हैं और इस साल कुछ परीक्षाएं हो चुकी उनके हिसाब से, और आपकी परीक्षा जो कल परसों होने वाली है उसके हिसाब से हैं। खास करके हमारे जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी या फिर काशी, ए, वाराणसी वाले छात्र जो हमारे हैं या फिर बलिया वाले छात्र हैं, उन सभी के लिए समर्पित है। तो ध्यान से वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो ये वीडियो को हम शुरू करते हैं बिना देरी के। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। चलिए आते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का मॉडल पेपर दिखाऊंगा कि किस प्रकार का क्वेश्चन पेपर आता है इस बार 2023 और 24 के सेशन, मतलब 2024 में हिंदी गद्य का पेपर किस प्रकार का आ रहा है, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के आ रहे हैं, इनमें से कौन-कौन से क्वेश्चन जो आपकी परीक्षा में आ सकते हैं। उसके अलावा हम आप लोगों को इन सभी प्रश्नों का उत्तर प्लस अन्य कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको बताएंगे, जो कि आपको वीडियो को ध्यान से देखते रहना, ठीक है। पहला प्रश्न है अति लघुत्तरीय का कि हिंदी कहानी का विकासात्मक परिचय दीजिए। इस का, इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि हिंदी जो कहानी है उसका उद्भव और विकास बताइए, यानी कि हिंदी कहानी की शुरुआत कब से हुई और दिन प्रतिदिन उसका विकास कैसे हुआ। लोग आज हर घर में कहानी से संबंधित जानकारी है और हर लोग कहानी पढ़ना और सुनना दोनों पसंद करते हैं, ठीक है। तो इसके विकास, आज इसके विकास कैसे हुआ और इसकी उद-, मतलब शुरुआत कैसे हुई, बाद में इसका विकास कैसे हुआ, उसी के बारे में लिखना है। तुरंत नोट कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस मॉडल पेपर से हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट कराएंगे, उसके बाद इन सभी का उत्तर बताएंगे, उसके बाद अन्य क्वेश्चन एंड उसके आंसर का भी हम आपको उत्तर बताएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि एकांकी तथा नाटक में अंतर स्पष्ट कीजिए। देखिए ये क्वेश्चन मेरे जानकारी के अनुसार से जहां तक मुझे 6-7 सालों का एक्सपीरियंस है, उससे पहले मैंने भी बीए किया है, तो मुझे मेरे भी समय में ये क्वेश्चन आ, आया है और पिछले 6 सालों में लगातार क्वेश्चन रिपीट हुआ है एकांकी और नाटक में। तो सिंपल सा प्रश्न है और हार्ड लेवल का क्वेश्चन है। गारंटी मैं ले रहा हूं कि ये प्रश्न फंसेगा आपकी परीक्षा में, उत्तर तैयार कर लीजिएगा। 5 से 6 नंबर आपके पक्के हो गए अगर अति लघु उत्तरीय में आया तो। अगर कहीं ये दीर्घ उत्तरीय में फंस गया तो आपके 8 नंबर 100% पक्के ही पक्के हो जाएंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और मैं आपको एक भा-, एक बात बता देना चाह रहा हूं, इस वीडियो को स्किप मत करिएगा यार, वीडियो को पूरा देख लीजिए। अगर पूरा देखने के बाद अगर आप परीक्षा में ज-, जब ये प्रश्न ना आए तो आप हमें कमेंट में गालियां दे दीजिएगा, कुछ भी कर दीजिएगा, आप जो भी आपकी इच्छा हो वो कर दीजिए, लेकिन वीडियो को पूरा देखिएगा। जो जो मैं क्वेश्चन बताऊंगा उनको तैयार करके जाएंगे तो आपको सफलता जरूर मिलेगी और ये सारे क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगे जरूर, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए। नाटक एकांकी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यात्रा वृत्तांत एवं व्यंग्य विधा पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। यात्रा वृत्तांत, ठीक है, या-, यात्रा वृत्तांत, एकांकी, नाटक, कहानी, ठीक है, ये बहुत सारी जो हैं एक विधाएं हैं, ठीक है, और इन विधाओं में एक यात्रा वृत्तांत है, ठीक है। तो यात्रा वृत्तांत एवं, ठीक है, व्यंग्य विधा, ये बहुत ही लेटेस्ट है, ठीक है। यात्रा वृत्तांत में कहीं पर आप जा रहे हैं तो उसका वर्णन कर रहे हैं, उसके बारे में बता रहे हैं, ठीक है, कि भैया हम वहाँ पर गए थे, बहुत ही पॉपुलर जगह, आप दूसरे को बताएंगे हाँ भैया वो अच्छी जगह, वहाँ पर आप जाइए। तो ये सब चीज़ें आपको इसमें लिखने को मिलेंगी। लेटेस्ट क्वेश्चन यात्रा वृत्तांत से जुड़ा क्वेश्चन फंस सकता है, व्यंग्य से जुड़ा तो नहीं, यात्रा वृत्तांत से जुड़ा फंस सकता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि उपेंद्र नाथ अश्क की एकांकी, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, एक मिनट, ये एक मिनट, एक मिनट, ओके, ठीक है। अ, ये क्वेश्चन कह रहा है कि उपेंद्र नाथ अश्क की एकांकी कहानी का स्वागत का उद्देश्य बताइए, ठीक है। तो ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन एकांकी से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा, इस क्वेश्चन की गारंटी नहीं कि आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन एकांकी से जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा। अगला प्रश्न है ई नंबर की महादेवी वर्मा के रेखा चित्र गिल्लू का सारांश संक्षेप में लिखिए। मैं आपको बता दूं, ध्यान से सुन लीजिए आप सभी, ये क्वेश्चन मतलब कि हमेशा नहीं आता है, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मतलब कि जैसे कि मान लीजिए 10 बार परीक्षाएं हुई हैं हिंदी गद्य की, तो ये 7 से 8 बार प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। और जो मैंने ऊपर आपको एकांकी और प्लस नाटक वाला बताया है, ठीक है, ये क्वेश्चन जो है ये 10 बार परीक्षा हुई तो दसों बार पूछे गए हैं, इस प्रकार समझ लीजिए, ठीक है। तो ये भी पॉपुलर क्वेश्चन महादेवी वर्मा से जुड़ा क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा, और इनकी जो प्रमुख रचना है जिसका नाम है गिल्लू, ठीक है, इस जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा, ध्यान रखेंगे, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भैया हिंदी के ऐतिहासिक नाटककार के नाम बताइए। मतलब कि हिंदी गद्य में जो भी हमारे प्रमुख नाटककार हैं जिन्होंने नाटक रचनाएं लिखी हैं उनके नाम लिखना है, ठीक है, कौन-कौन से नाटककार हैं, ठीक है, कवि हैं, लेखक हैं, उनके नाम लिखना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भी। अगला प्रश्न है कि भैया हीरामन ने कौन से 3 कस्में खाई, ये इतना महत्वपूर्ण है, कभी कदार आने वाला क्वेश्चन, मतलब कि आता ही नहीं, इस बार नया क्वेश्चन आया, कुल मिला के समझ लीजिए, ठीक है। अगला गारंटी वाला क्वेश्चन जो कि हमेशा फंसता है, अगर आपकी परीक्षा कल लगी है तो आपकी भाई परीक्षा में प्रश्न 100% फंसेगा। ध्रुव स्वामिनी की विधा क्या है, मतलब कि ध्रुव, ध्रुव स्वामिनी है क्या, और ध्रुव स्वामिनी के बारे में आपको अच्छे से तैयार करना, क्योंकि ये प्रश्न आपके लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय में भी पूछा जा सकता है। तो आप इसके बारे में डिटेल में तैयार करेंगे, ये प्रश्न का उत्तर तैयार कर लेंगे तो आपके कम से कम 8 से 10 नंबर पक्के हो जाएंगे। ये very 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 important question है, 100% आने वाला, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के फूल निबंध का उद्देश्य बताइए, ठीक है। तो अशोक के फूल का निबंध ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, तो आप इसे पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। हरिशंकर परसाई के व्यंग्य संग्रह कौन कौन से, इसको भी इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। जो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो जो एकदम आने के चांस है वही हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। और भाई क्वेश्चन तो हज़ारों हैं, लाखों हैं, लेकिन कौन से आपकी परीक्षा में आएंगे वो तो हम आपको बताने का काम कर रहे हैं ना, तो इससे बेटर और क्या हो सकता है, ठीक है। तो समझिए, अब लघु उत्तरे में देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण है। लघु उत्तरे में आप लोगों को मालूम है कि भैया चाहे वो आपका फर्स्ट ईयर हिंदी हो, चाहे वो आपका सेकेंड ईयर यानी कि थर्ड सेमेस्टर हो, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर, उसमें कुछ आपको गद्यांश, कुछ आपको पैराग्राफ दिए जाते हैं जिनकी आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। तो ये वाला जो सेशन है या फिर एक सेक्शन जो है ये वाला मतलब पैराग्राफ वाला, ये आप अपने अकॉर्डिंग तैयार करेंगे, क्योंकि ये भाई हमेशा फिक्स नहीं होता। क्वेश्चन तो फिक्स होते हैं कि भैया आएंगे, लेकिन पैराग्राफ फिक्स नहीं होता कि कौन सा आएगा। लेकिन इसमें आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। संदर्भ सहित व्याख्या आपको आठवीं क्लास से आप पढ़ते आ रहे हैं, संदर्भ सहित व्याख्या करने के बारे में अच्छे से मालूम होगा। जैसे कि पैराग्राफ है तो पैराग्राफ किस लेसन से लिया गया, उसके रचनाकार कौन से, उन लेखक का नाम लिखना है प्रसंग में, ओ निबंध में, उसमें सॉरी निबंध करें संदर्भ में, ठीक है। संदर्भ में ये लेखन, ये जो पैराग्राफ है किस लेसन से लिया गया और ये जो पैराग्राफ है इसके लेखक कौन है उनका नाम लिखना है, उसके बाद प्रसंग लिखना है, उसके बाद व्याख्या करना है। ये आप सभी समझदार हैं, ये आप अपने अकॉर्डिंग तैयार करेंगे, ठीक है। करीब करीब चार पैराग्राफ दिए जाते हैं और उनमें से किन्हीं दो पैराग्राफ का आपको संदर्भ सहित व्याख्या करना होता है, ठीक है। ध्यान से सुन लीजिए। इसी तरह आपको और भी यहाँ पर गद्यांश पैराग्राफ दिए जाएंगे जिनकी आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है। वहीं पर एक लघु उत्तरे में क्वेश्चन भी है कि गिल्टर कहानी का उद्देश्य क्या है, मतलब आपकी जो बी ए थर्ड सेमेस्टर है इसमें जो हिंदी गद्य है उसमें एक कहानी है आपके सिलेबस में जिसका नाम है गिल्टर। तो गिल्टर कहानी का उद्देश्य क्या है, गिल्टर कहानी क्यों लिखी गई है, ठीक है, और उसमें किस चीज़ के बारे में बताया गया है, ये आपको लिखना है। लेकिन ये महत्वपूर्ण नहीं है मेरे अकॉर्डिंग, बिल्कुल नहीं। ये पहली बार क्वेश्चन मेरी जानकारी के अनुसार पूछा गया है और पिछले बार कभी नहीं आया मेरे जानकारी के अनुसार, ठीक है। तो इसे इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। अब आ जाएंगे हम दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन की ओर, जिनमें से मैं आपको बता रहा हूँ, इनको जरूर तैयार करके जाएंगे और पूरी दिशा निर्देश आपको यहाँ पर बताई जाती है। पहला क्वेश्चन कि एकांकी तत्वों के आधार पर दीपदान एकांकी की समीक्षा कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट गारंटी वाला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन की पंच परमेश्वर की कहानी, मोस्ट इंपॉर्टेंट गारंटी वाला क्वेश्चन है। हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध की भाषा शैली और हजारी प्रसाद द्विवेदी का जीवन परिचय, ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉप लेवल का क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट गारंटी वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो इनको आपको जोर तैयार करना है और इन सभी प्रश्नों का जो मॉडल पेपर में क्वेश्चन देंगे इन सभी का उत्तर आपको नीचे अभी मिलेगा, जो कि हम आपको दिखा रहे हैं। अब हम आ गए हैं most important question and answer, question के साथ साथ उसका उत्तर के साथ, ठीक है, मतलब कि प्रश्न उत्तर दोनों। तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, ये भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। पहला प्रश्न है कि मुंशी प्रेमचंद की को हिंदी कथा का सम्राट क्यों कहा जाता है? ध्यान से सुन लीजिए, मुंशी प्रेमचंद्र जी बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही फेमस कहानीकार, लेखक और रचनाकार हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि मुंशी प्रेमचंद्र जी हिंदी कथे के सम्राट हैं, ये क्यों हैं, किस लिए इनको सम्राट कहा जाता है, कथा सम्राट कहा जाता है? तो चलिए आज जान लेते हैं, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। तो ध्यान से सुनेंगे कि मुंशी प्रेमचंद्र से पूर्व की कहानियां अनगढ़ संस्कृत के कथा और पुराण पुराण से अनुप्राणित थी, उनमें आकस्मिकता और संयोग तत्व की प्रधानता थी। प्रेमचंद्र के आगमन से हिंदी कहानी की एक नई दिशा मिली, यानी कि जो पहले की जो कहानियां होती थी उसमें एक तरीके से संस्कृत भाषा से और पुराण जो थे, ठीक है, वेद पुराण, उन्हीं पे ली जाती थी, ठीक है। लेकिन जब से हमारे मुंशी प्रेमचंद्र जी आए हैं हिंदी के क्षेत्र में, तब से कहानी को एक नई दिशा मिली है। इन्होंने खुद से कहानी बनाया, किसी से कुछ मैच करके नहीं, ठीक है। ये किसी लोग के जीवन पे आधारित किसी अन्य चीज़ को लेकर इन्होंने कहानी रची है, ठीक है, ये कहीं पे उठाए नहीं है, ठीक है। और तभी से हिंदी कहानी को एक नई दिशा मिली, इसीलिए इनको हिंदी कथा या फिर हिंदी कहानी का सम्राट भी कहा जाता है। और 1916 में पंच परमेश्वर कहानी जो है सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुई, तभी से कहानी को एक नई दिशा मिली। ध्यान रखेंगे, सन 1916 में बहुत ही प्रसिद्ध मुंशी प्रेमचंद जी की जो कहानी है पंच परमेश्वर, जो कि आपके सिलेबस में भी है, ये प्रकाशित हुई किसमें, सरस्वती पत्रिका में, ठीक है। तभी से कहानी को एक नई दिशा मिली। इनकी कहानियों में यथार्थ चित्रण किया गया है और प्रेमचंद ने पहली बार कहानी को मनोवैज्ञानिक विश्लेषण, जीवन के यथार्थ चित्रण यानी कि लिख के भी और उसका फोटो यानी कि एक तरीके से उसका मतलब कि कहानी के साथ साथ उसके पात्र बनाकर यानी कि लाइव शो करके दिखाया कि हाँ भाई ये भाई ये कहानी है और इस कहानी में ये लोग हैं और ऐसे ऐसे चलेगा। जैसे आप लोग कहानी कोई मूवी देखते हैं उसमें एक कहानी तो रहती है, ठीक है, तो उसको आपको पूरा दिखाया नहीं जाता कि ये माँ है, ये बाप है, गुंडा है, ये हीरो है, ठीक है, तो इस तरह दिखाया नहीं तो सेम उसी तरह, ठीक है। प्रेमचंद ने पहली बार कहानी को मनोवैज्ञानिक विश्लेषण, जीवन के यथार्थ चित्रण और स्वाभाविक वर्णन से जोड़ने और कल्पना की मात्रा कम करने का आग्रह किया है। उन्होंने सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक यथार्थ को केंद्र में रखकर मानवीय संवेदना और हिंदी कथा संसार से देवता, राजा और ईश्वर को, ठीक है, अपदस्थ करके दीन दलित शोषित प्रताड़ित मनुष्य को नायक के पद पर प्रतिष्ठित किया है। या उनका, ठीक है, युंगा, ठीक है, युंगा तर का, ठीक है, तरकारी कार्य था, ठीक है, युंगत, ठीक है, युंगत तरकारी कार्य था, इसलिए उनके समय को हिंदी कथा साहित्य में प्रेमचंद युग के नाम से जाना जाता। जो गरीब पिछड़े लोग हैं, जो दलित लोग हैं, जो प्रताड़ित हैं, शोषित हैं, उनको नायक बनाया कहानी में और उन्हीं के आधार पर रचनाएं रची हैं, ठीक है। और एक समय ऐसा था जिसमें हिंदी कथा साहित्य में प्रेमचंद्र युग के नाम पे भी जाना जाता था, ठीक है, जाना जाता है और आपको मतलब जाना जाता है और जाना जाता भी। कथा साहित्य में मुंशी प्रेमचंद्र एक युग बन गया जिसको उस नाम से जाना जाता है। कभी कभार मुंशी प्रेमचंद्र जी के युग से भी जुड़ा क्वेश्चन आ जाता है। तो इस प्रकार इनका बेसिक सा परिचय लिखेंगे। ये भैया कई बार परीक्षा में रिपीट हो चुका है, इसलिए मेरी उम्मीद है कि नब्बे प्रतिशत परीक्षा में फंस जाएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि पिछले साल का हम एक मॉडल पेपर भी आप लोगों को पेश करा देंगे, जो कि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट साबित होगा, क्योंकि पिछले साल 2022 और 23 के सेशन में जो मॉडल पेपर पूछा गया था, ठीक है, तो उसमें भी आपको पता चल जाएगा कि भैया पिछले साल का मॉडल पेपर कैसा था अवध यूनिवर्सिटी का, ठीक है। प्रसिद्ध कवि प्रेमचंद जी की जो कुछ कहानियाँ आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है, जैसे क्वेश्चन आ जाए भैया मुंशी प्रेमचंद जी की कहानियों का नाम लिखिए, तो देख लीजिए यहाँ पर कई सारी कहानियाँ इनकी हैं, ठीक है। सौत है, पंच परमेश्वर है, ठीक है, विचित्र होली है, ठीक है, जुलूस है, सत्याग्रह, शतरंज के खिलाड़ी, नमक का दरोगा, बड़े घर की बेटी, ठीक है, ये इनकी कुछ प्रमुख कहानियाँ जो कि आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की कहानी को परिभाषित करते हुए उसके उद्भव विकास बताइए। ये क्वेश्चन देख लीजिए ऊपर अभी देखिए अति लघु उत्तर में पूछा गया था। चलिए मैं आपको प्रूफ ही दिखा देता हूँ। देखिए यही क्वेश्चन है जिसका उत्तर मैं आपको बताने वाला हूँ। ये पहला वाला क्वेश्चन देखिए, उत्तर देखिए आप सब इसका। उस कहानी की परिभाषा दीजिए, इसकी शुरुआत और मतलब कि कैसे हुई और इसका विकास कैसे हुआ। तो कि हाँ, कहानी का शाब्दिक अर्थ होता है कहना, किससे कहानियाँ ग्रामीण जीवन के लिए मनोरंजन के साधन और समय काटने के माध्यम होते थे। मतलब कि आप अभी भी है, ऐसी बात नहीं है, बहुत सारे क्षेत्रों में अभी भी चल भी रहा है। तो पहले क्या होता था, जो ग्रामीण के लोग थे उनका मनोरंजन के लिए और उनका समय काटने का कहानियाँ लोग अप, अपने दादाजी से, अपने बाबा जी से बच्चे सुनते थे, ठीक है। और अब भी है कभी कई सारे एरिया में, ठीक है। और ये उनके एक तरीके से समय काटने का, मनोरंजन का एक साधन हुआ करता था। इस प्रकार किसी विशेष घटना को अत्यंत रोचक एवं कौतूहल ढंग से प्रस्तुत करने की कला को कहानी कहते हैं। मतलब कि किसी घटना को एक अत्यंत, एक मतलब कि एक्साइटेड वाली चीज़ें, अत्यंत रोचक, ठीक है, इंटरेस्टेड बनाकर प्रस्तुत की जाने वाली कला को ही हम कहानी कहते हैं, ठीक है। तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे। और हमारे अलग-अलग जो विद्वान हैं उनके अनुसार इसकी परिभाषा अलग-अलग है। जैसे कि एच जी वेल्स ने कहा कि कहानी वह कथा है जो एक घंटे में पढ़ी जा सके, ठीक है। और मुंशी प्रेमचंद्र जी ने कहा कि अनुभूतियों की रचनाशील भावना में अनुरंजित होकर कहानी बन जाती है। सबसे उत्तम कहानी वह है जो किसी मनोवैज्ञानिक सत्य पर आधारित हो, मतलब किसी के जीवन पर आधारित हो। तो इस प्रकार लिखेंगे जब मुंशी प्रेमचंद जी के अनुसार। वहीं पर जयशंकर प्रसाद जी ने भी अपनी टिप्पणी दी है, मतलब आपकी परिभाषा दी है कहानी की, ठीक है। तो मेरी अगर माने तो ये ऊपर वाला लिख देंगे इतना, तब आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है, ऊपर वाला बस, और कुछ नहीं लिखना है। और उसके बाद इसके बारे में आ जाएंगे हिंदी गद्य साहित्य में कहानी का जो शुरुआत है, मतलब लिखने का जो कार्य है वो आरंभ हुआ था बीसवीं शताब्दी में, ठीक है। कहानी की संपूर्ण विकास यात्रा को अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से निम्नलिखित भागों में डिवाइड किया गया है। तो शुरुआत इसकी हुई प्रारंभिक हिंदी कहानियों से, फिर प्रेमचंद युगीन हिंदी कहानियों से, फिर प्रेमचंदोत्तर हिंदी कहानी आई, फिर नई कहानी आई, फिर समकालीन हिंदी कहानी आई। तो इसी तरह धीरे धीरे इसका जो है वो विकास होता रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे कहानी की परिभाषा, उसका उद्भव जो कि बीसवीं शताब्दी से हुआ, उसका जो विकास है, इन कुछ जो यहाँ पर आपको मतलब कि मतलब कि जो वर्गीकरण किया गया, कुछ पार्ट दिए गए, इन्हीं के माध्यम से कहानी का विकास हुआ है, ठीक है। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे। अगला प्रश्न है मुंशी प्रेमचंद की कहानियों की विशेषताएँ, मतलब कि जो रचते थे कहानी उनकी क्या विशेषताएँ थी उसमें कहानियों में, तो पढ़ लीजिएगा। वह एक विशेष समय को लेकर चलती थी मुंशी प्रेमचंद जी की कहानियाँ। कहानी अपने आप में पूर्ण होती है, कहानी इनकी कहानियों में यथार्थवादिता रहती है, पाठक अंत तक पढ़ने के लिए विवश हो जाता है। कई सारी कहानियाँ होती नहीं है कि आपको आ, मतलब कि शुरुआत तो हो जाती है लेकिन आप उसको लास्ट तक देखिए ऐसा आपके मन में आ जाता, मतलब कि आप मजबूर हो जाते हैं, विवश हो जाते हैं कि आखिर आगे क्या होगा, फिर आगे क्या होगा इस कहानी में, ठीक है। जैसे कि कोई मूवी होती है तो मूवी में कहानी तो बताई जाती है, ठीक है, वो कहानी रहती है किसी पे जीवन पे आधारित रहती है या फिर काल्पनिक रहती है, ठीक है। तो आप लोग कहेंगे कि अभी तो ये बच्चा पैदा हुआ, फिर ये हीरो बन गया, अब हीरो हो गया तो इसकी कोई गर्लफ्रेंड भी होगी, फिर इसकी शादी होगी, फिर कोई गुंडा भी होगा, फिर उसको कैसे मारेगा, उसकी माँ किडनैप हो जाएगी तो उसको कैसे बचाएगा, ठीक है। तो इस तरह आपको विवश हो जाते हैं ना कहानी को देखने के लिए, तो इसलिए पूरी मूवी आप देखते हैं, ठीक है। तो इसी तरह ये इनकी कहानियों का फैक्ट था, ठीक है, मुंशी प्रेमचंद जी की कहानियों का। ओके, तो इस प्रकार इनका लिखेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है। ये पिछले बार जो आपका अवध यूनिवर्सिटी का में पेपर हुआ था गद्य का, उसमें पूछा जा चुका है, ठीक है। संस्मरण और रेखा चित्र में अंतर बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। संस्मरण और रेखा चित्र में बहुत ही सूक्ष्म अंतर, बहुत ही कम अंतर है। यदि लेखक व्यक्तित्व चित्रण तक की स्मृति को सीमित रखता है तो वह रचना रेखा चित्र की श्रेणी में आ जाएगी। यदि लेखक जो स्मृतियाँ हैं, ठीक है, से प्रसंग को उभारने का काम करता है तो वह रचना संस्मरण कहलाएगी। संस्मरण में पूरा संदर्भ और प्रसंग अर्थवान होता है। रेखा चित्र में व्यक्त ठीक है, चित्रांकन का केंद्र बिंदु होता है। स्मृति में एक विशिष्ट प्रकार की संवेदना होती है। यह संवेदना हमारे नॉस्टैल्जिक बोध को झंकृत करती है। संस्मरण से हमारा अतीत बोध जुड़ा होता है और अतीत का कोई मूल्यवान क्षण संस्मरण, ठीक है, अतीत का कोई मूल्यवान क्षण संस्मरण रचने को प्रेरित करता है। संस्मरण में कथा का ताना बाना सच्ची घटनाओं से बुना होता है। संस्मरण में आधुनिक गद्य विधा है, इस बात को ध्यान रखेंगे। संस्मरण जो है वो हिंदी की आधुनिक गद्य विधा है और हिंदी में संस्मरण साहित्य का प्रारंभ द्विवेदी युग से माना जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। कब से माना जाता है? द्विवेदी युग से हिंदी में संस्मरण साहित्य का जो शुरुआत है, प्रारंभ है, वो द्विवेदी युग से मानी जाती है और ये हिंदी गद्य की लेटेस्ट यानी कि आधुनिक विधा है, ठीक है। कहानी के कथानक को संवेदनशीलता, चित्रकला के रंग, ठीक है, चित्रकला के रंग रेखाओं की सूक्ष्मता और संकेतिकता तथा संस्मरण के अस्मृत तत्व के मिश्रण से रेखाचित्र गद्य की एक नवीन विधा है। मतलब कि रेखाचित्र भी एक हिंदी गद्य की नवीन विधा है, ठीक है।
तो इस प्रकार इसके बारे में आप परिचय लिखेंगे, दोनों की परिभाषाएं, दोनों में अंतर लिखेंगे। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, उत्तर आपके समस्त है, एकदम सिंपल भाषा में आप जिस प्रकार तैयार करना चाहें तैयार कर लीजिएगा, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि आत्मकथा का शुरुआत कैसे हुई, इसका विकास कैसे हुआ, तो इसके बारे में थोड़ा परिचय जान लेते हैं, ठीक है। तो आत्मकथा हिंदी गद्य साहित्य की एक महत्वपूर्ण गद्य विधा है, ठीक है। जब कोई लेखक अपने व्यतीत जीवन के विभिन्न अनुभव एवं घटनाओं को तटस्थ भाव से व्यवस्थित वर्णन लिखता है तो वो आत्मकथा लिखता है, ठीक है। यानी कि एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूँ कि जैसे मेरा नाम संदीप मौर्य है, ठीक है, तो मेरा, मैं लिखूँ कि मेरा जैसे कि भाई जन्म कब हुआ, ये तो माता पिता पे चलेगा, ठीक है। तो हमारा जन्म कब हुआ, मैं एक डायरी बना लूँ और डायरी में मैं लिखूँ कि हमारा जो ठीक है जन्म है वो मान लीजिए कि आज से ठीक है पच्चीस साल पहले हुआ, और फिर हमारा जो बचपन है वो बहुत ही संघर्ष से बीता है। उसके बाद हमारी जो पढ़ाई हो प्राइमरी में हुई, उसके बाद फिर हम मिडिल स्कूल गए, फिर हमारा हाई स्कूल हुआ, फिर हाई स्कूल में बहुत सारी समस्याएँ आई, फिर इंटर हमने किया, फिर इंटर के बाद हमारे हमारे पास समस्याएँ थी तो हमने कहीं पर जॉब ढूंढ, नौकरी ढूंढना शुरू किया। फिर नौकरी ढूँढने के बाद फिर हमें नौकरी नहीं मिली तो फिर हमें बहुत ही समस्याएँ आई, फिर समस्याएँ को हमने किसी तरह सॉल्व किया, फिर हमने फिर ग्रेजुएशन किया, फिर हमारी नौकरी लगी, फिर इसी तरह अपना जीवन के बारे में लिख देना, ठीक है। ये होता है आत्मकथा, ठीक है। तो यही होती है आत्मकथा, यानी कि स्वयं की जो कथा होती है, अपने जीवन की जो कथा लिखे उसे ही हम आत्मकथा कहते हैं। जैसे आप भी अपने जीवन की कथा लिखे तो आत्मकथा है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे हिंदी साहित्य में आत्मकथा का जो उद्भव है, शुरुआत है, लगभग 400 वर्ष पहले हुआ था। तो अगर क्वेश्चन आए कि आत्मकथा का उद्भव कब हुआ, शुरुआत कब हुई, तो सिंपल से लिखेंगे हिंदी साहित्य में आत्मकथा, आत्म, आत्मकथा का जो शुरुआत है, उद्भव है, वो लगभग आज से 400 वर्ष पहले हुआ था, ठीक है। बनारसी दास जैन रचित अर्ध कथा को प्रथम आत्मकथा माना जाता है। जैसे कि क्वेश्चन ये आ जाए कि भैया उद्भव कब हुआ, तो आप बताएंगे 400 वर्ष पहले हुआ। लेकिन क्वेश्चन आ जाए कि भैया हिंदी गद्य की जो प्रथम आत्मकथा है, ठीक है, वो कौन सी है, तो आप वहां पर लिखेंगे कि प्रथम जो आत्मकथा है उसका नाम है अर्ध कथा, जो कि बनारसी दास द्वारा रचित है, ठीक है। इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। ओके, डॉक्टर रामचंद्र तिवारी ने भी आत्मकथा लेखन का प्रारंभ यहीं से माना है, ठीक है। आत्मकथा लिखने वालों में जिस निरपेक्ष और तटस्थ दृष्टि की आवश्यकता होती वह निश्चय ही बनारी, बनारसी दास में थी, ठीक है। और उन्होंने अपने सारे गुण दोषों को सच्चाई के साथ व्यक्त किया है। यह आत्मकथा पद्य में लिखी गई है। इसके अतिरिक्त पूरे मध्यकाल में आत्मकथा का उल्लेख नहीं मिलता है। आत्मकथा के विकास को निम्नलिखित सोपान में विभक्त किया गया है, लेकिन इतना आप इग्नोर कर दीजिएगा, मेन आप इसकी उद्भव और विकास, ठीक है। तो इसी तरह सीधे धीरे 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 बनारसी दास जी के बाद अन्य कवि आए, उन्होंने रचनाएं रखी, तो इसी प्रकार इसका उद्भव और विकास हुआ। तो इस प्रकार परिचय लिखेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जीवनी और ये आत्मकथा हमेशा फंसता है, चाहे इंग्लिश का, इंग्लिश में भी फंसता है और हिंदी वाले भी सब्जेक्ट में फंसता है, ठीक है। तो कुछ में विभक्त किया गया, जैसे भारतीय युग में, द्विवेदी युग में, स्वतंत्रोत्तर युग में, तो इस प्रकार आप परिचय लिखेंगे और ध्यान रखेंगे भारतीय युग के प्रवर्तक भारतेंदु हरिश्चंद्र जी माने जाते हैं। भारतेंदु युग के जो प्रवर्तक हैं वो भारतेंदु हरिश्चंद्र मान, हरिश्चंद्र जी माने जाते हैं। इन्होंने कुछ आप बीती कुछ जग बीती शीर्षक अपूर्ण आत्मकथा भी लिखी है। द्विवेदी युगीन आत्मकथाकारों में यानी कि द्विवेदी युग के कुछ आत्मकथाकार के नाम लिख सकते हैं कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी हैं, देवी दत्त शुक्ल जी हैं, पदमलाल पुन्नालाल बख्शी जी हैं, श्याम सुंदर दास जी हैं आदि कुछ प्रमुख कवि हैं, ठीक है। किस युग के हैं ये सब? द्विवेदी युगीन है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। इस प्रकार परिचय लिखेंगे, उत्तर पूरा है, आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा। अब झांसी की रानी उपन्यास का मूल्यांकन कीजिए, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं इसको, उत्तर इसका इग्नोर भी कर सकते हैं, ओके। अगला प्रश्न है कि हिंदी में निबंध रचना का प्रारंभ किस युग से स्वीकारा जाता है? मतलब कि जो निबंध है वो कब से, जो इसकी रचना है कब से शुरू की गई, किस युग से, तो आपको लिखना है भारतीय युग से, ठीक है। वहीं पर प्रश्न आ जाए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म कब और कहाँ हुआ, तो सिंपल से लिखेंगे उत्तर की उन्नीस सौ चौरासी में इनका जन्म हुआ और इनका जन्म जो है वो बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि रामचंद्र से जुड़ा है कि रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम बताइए, तो निबंध संग्रह का नाम है चिंतामणि के चार भाग, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी किसे गद्य की कसौटी मानते हैं, तो निबंध को मानते हैं, ठीक है। और इन्होंने निबंध लिखना कब प्रारंभ किया है शुक्ल जी ने, तो 1904 से शुरू किया है, ठीक है। इसी प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। वहीं पर हजारी प्रसाद जी का जीवन परिचय आपको तैयार कर लेना, आचार्य रामचंद्र जी का जीवन परिचय तैयार कर लेना है, ठीक है। इनका जीवन परिचय में इनका जो जन्म है वो 19 अगस्त, ठीक है, 19 अगस्त 1907 को बलिया जिले में हुआ था आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का जन्म, ठीक है। और इनके कुछ निबंध संग्रह जो कि आपको पढ़ लेना है, ठीक है। इस प्रकार आप उत्तर लिखेंगे। वहीं पर कुबेर नाथ जी राय जी जो है इनका जीवन परिचय आपको थोड़ा देख लेना, ये हमेशा नहीं आता कुबेर नाथ वाला, ठीक, कुबेर नाथ राय वाला, लेकिन एक आधा क्वेश्चन जरूर फंसेगा, पक्का है, ठीक है। और इनकी कुछ रचनाएं हैं उनको भी ध्यान दे लीजिएगा। प्रिय नीलकंठी है, रस आखेटक है, ठीक है, गंधमदन, ठीक है, गंधमादन है, विषाद योग है, विषाद बांसुरी है, ये कुबेरनाथ जी की कुछ प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है। ध्यान रखेंगे, एक प्रश्न जहाँ तक फंस जाएगा, ठीक है। अब एकांकी की ओर आ जाएंगे। एकांकी कला के कुछ तत्व, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका तो ध्यान देंगे, ठीक है। एकांकी के कुछ तत्व, तो उसमें ध्यान से सुनेंगे, कथानक तत्व है, संवाद और, ठीक है, कथो, ठीक, कथोपकथन है तत्व, ठीक है। हिंदी कला की जो तत्व हैं वो है कथानक, संवाद और कथो कथोपकथन है, भाषा शैली है, रंग संकेत है, पात्र और चरित्र चित्रण है, देश काल या वातावरण है, उद्देश्य, ये कुछ एकांकी के तत्व होते हैं। वहीं पर डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी फिर जुड़ा क्वेश्चन फंसेगा, इनका पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार करना है, इनका जन्म कब हुआ, कहाँ पर हुआ, तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे पंद्रह सितंबर 1905 को इनका जन्म हुआ है, मध्य प्रदेश में हुआ था, ठीक है। इनकी कुछ रचनाएं उनके बारे में पढ़ लेना है, ठीक है, ध्यान से, ठीक है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन ये भी है।
ओके, फणीश्वर नाथ रेणु जो इस पर जुड़ा एक क्वेश्चन फंसता है, हमेशा ध्यान रखेंगे, भी फंसेगा इस बार। फणीश्वर नाथ रेणु का जीवन परिचय पढ़ लेना है, ठीक है। 4 मार्च 1921 को उनका जन्म हुआ था बिहार में, ठीक है, और उनकी कुछ रचनाएं वो पढ़ लेना है, ठीक। ज्ञान रंजन से जुड़ा क्वेश्चन कभी कदार आता है। अगला क्वेश्चन जो पॉपुलर है जयशंकर प्रसाद जी से जुड़ा हमेशा आता है, तो जयशंकर प्रसाद जी का जीवन परिचय आपको पूरा का पूरा तैयार कर लेना है और उनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं वो भी आपको यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई हर एक प्रश्न का उत्तर, इसको भी आपको ध्यान दे लेना है, ठीक है। ये वीडियो हम उन्हीं सभी स्पेशल बना रहे हैं उन सभी छात्रों के लिए जो बेचारे एग्जाम की तैयारी नहीं किए हैं, वो आज ही वीडियो या फिर कल ही वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, या फिर उन्होंने क्वेश्चन बैंक नहीं खरीदी ना तो सीरीज खरीदी है, तो उनके लिए वीडियो है, ठीक है। और प्रेमचंद जी की कहानियों से जुड़ा मैंने आपको बता ही दिया कि आएगा ही आएगा, ठीक है। अज्ञेय जी से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, ओके। जीवनी और आत्मकथा में अंतर, ठीक है, जीवनी कत की परिभाषा, आत्मकथा की परिभाषा पता प्लस इन दोनों में अंतर यानी कि डिफरेंस तैयार कर लेना है, ठीक है। झांसी की रानी एक क्वेश्चन फंसेगा, इससे ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एकांकी, एकांकी की परिभाषा तैयार कर लेना, जो कि ऊपर मॉडल पेपर में क्वेश्चन पूछा भी गया है, तो एकांकी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। एकांकी को परिभाषित करते हुए यानी कि परिभाषा राजेंद्र प्रसाद श्रीवास्तव ने लिखा है कि किसी तथ्य, अनुभूति या विचार के किसी महत्वपूर्ण अंश का एक अंक तथा एक अथवा अनेक दृश्यों में प्रभावपूर्ण तरीके से नाट्य विभंजन की ही एकांकी होता है। आप आपको अगर ये परिभाषा नहीं समझ में आई तो इसका उत्तर है, इसकी परिभाषा इंटरनेट पर सर्च कर लेंगे तो आपको और भी आसान भाषा मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे तैयार कर लीजिएगा। रिपोर्ताज ये भी एक विधा है हिंदी आपके गद्य की, तो ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। साक्षात्कार कभी कदार आता। डायरी ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न। यात्रा वृत्तांत जो कि अभी ऊपर मॉडल पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था उसी का उत्तर है, देख लीजिए आप लोगों के समस्त क्वेश्चन भी उत्तर भी पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन निबंध के बारे में पढ़ लेंगे। निबंध किसे कहते हैं, निबंध का अर्थ, निबंध के अंग, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको भी तैयार करना है। निबंध के जन्मदाता आप लोग पढ़ लीजिएगा, कई बार अतिरिक्त उत्तरे में आ चुका है। तो निबंध के जो जन्मदाता उनका नाम है रोम के प्रसिद्ध लेखक जिनका नाम है सिसी, ठीक है, सीसेरो और सेनेको, सेनेको को निबंध का जन्मदाता, इन्हीं से शुरुआत हुई, ठीक है। ये आप परिचय लिखेंगे इस प्रकार बेसिक सा, ओके। एकांकी का उद्भव और विकास, नई कहानी का उद्देश्य क्या, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। उपन्यास, ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन कई बार परीक्षा में आ चुका है, ठीक है। नाटक, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन, ये भी कई बार आ चुका है, ठीक है। ध्यान देंगे, उत्तर क्वेश्चन और उत्तर दोनों है। हिंदी आलोचना का उद्भव, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। कहानी का उद्भव और विकास, कैसे शुरुआत हुई, कब इसे विकास हुआ, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान देंगे इस पर भी। तो इस तरह का पूरा का पूरा जो क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेगा और तो उसमें जो दिए गए क्वेश्चन है उसका उत्तर लगभग लगभग इसी वीडियो में शामिल है, ठीक है। तो ये जो जो मैं आपको क्वेश्चन बताया हूँ और उसका उत्तर बताया हूँ, अगर आप तैयार करके जाते हैं तो माई का लाल कोई भी पैदा नहीं है जो आपको फेल कर दे परीक्षा में, क्योंकि जो पूरा का पूरा क्वेश्चन बना है वो इसी मॉडल पेपर के हिसाब से बिना है 99%, ठीक है। तो ये pdf आपको Telegram व्हाट्सएप पे दोनों पे हम दे देंगे, तो वहाँ पे डाउनलोड करके आप लोग तैयारी कर लीजिएगा।
और ये pdf उन्हीं छात्रों को मिलेगी जो हमें कमेंट में, वो कमेंट में कह रहे हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram और व्हाट्सअप का लिंक है, वहाँ पे ज्वाइन होकर हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें ये pdf दे दीजिएगा, तो हम आपको दे देंगे। ठीक है, जय हिंद।